Hello friends, ExcelAnkush advance Excel के इस नेक्स्ट सेशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम देखेंगे INTERACTIVE LIST बनाना। और पिछले सेशन में जैसा कि हमने देखा नेम मैनेजर का हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, नेम टेक्निक यूज़ करना, तो यहाँ पर भी दोस्तों नेम टेक्निक यूज़ होगी। साथ ही साथ एक डिफरेंट ऑप्शन हम सीखने वाले हैं जो कि डेटा एंट्री के लिए, जो कि इंटरैक्टिव डैशबोर्ड के लिए, जो कि लिस्ट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आपके वर्क को बहुत ही आसान बनाता है। तो चलिए हम देखते हैं कैसे हम इसका यूज़ करेंगे। और मैं आपको बता दूं कि इस तरह के ऑप्शन का यूज़ ऑनलाइन फॉर्म बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल दे दूं कि हम सीखने क्या वाले हैं। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो मेरे पास यहाँ पे एक लिस्ट ओपन हुआ जिसमें मैं कोई भी ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ तो वो ऑप्शन यहाँ पर फिल हो जाता है। उसी तरह से अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँ तो मेरे पास एक नंबर ऑफ ऑप्शन है कि मैं शॉर्ट डेट पर क्लिक किया तो यहाँ पे शॉर्ट डेट फिल हो गया। उसी तरह से मैं करेंसी पर क्लिक किया तो यहाँ पे करेंसी फिल हो गया। मीन्स कि आपके पास इस तरह का एक लिस्ट होना चाहिए और आप इस लिस्ट में से बस क्लिक करें तो वो ऑटोमेटिक डेटा फिल हो जाना चाहिए, आपको खुद से लिखना ना पड़े। तो कैसे हम बनाएंगे तो चलिए हम देखते हैं। तो सबसे पहला काम क्या होता है, आपको लिस्ट को सेलेक्ट करना होता है। लिस्ट को सेलेक्ट कर लिया मैंने। इस लिस्ट को सेलेक्ट करने के बाद आपको इसका एक नेम देना होता है। तो मैं इसका नेम दे देता हूँ सीरियल अंडरस्कोर नंबर और मैंने एंटर कर दिया। इसको मुझे ऐड करना है, मैं इसको सेलेक्ट करूंगा, इसका मैं नेम यहाँ पर दे देता हूँ रीज़न और मैंने एंटर कर दिया। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसका नेम मैंने दे दिया स्टेट और मैंने एंटर कर दिया। देन इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ, ओके। तो सबसे पहले आपका काम क्या हुआ कि सबका आपको नेम ऐड करना है। नेम ऐड कर लिया मैंने। नेम ऐड करने के बाद आपको लिस्ट कहाँ पर बनाना है, तो मुझे यहाँ पर लिस्ट बनाना है, मुझे यहाँ लिस्ट बनाना है। तो अब लिस्ट कैसे बनाएंगे, तो अगर आपको लिस्ट बनाना है तो सिंपली आप एरिया सेलेक्ट कर लीजिए कि कहाँ से कहाँ तक आपको लिस्ट अप्लाई करना है। देन आपको डेटा मेन्यू में जाना है। डेटा मेन्यू में आपके पास एक ऑप्शन आएगा डेटा वैलिडेशन का। जी हाँ दोस्तों, डेटा वैलिडेशन। डेटा वैलिडेशन में जब आप जाएंगे तो आपके पास एक ऑप्शन आएगा लिस्ट का, तो आपको सेलेक्ट करना है लिस्ट। जैसे ही आप लिस्ट सेलेक्ट करेंगे सोर्स में चले जाइएगा और सोर्स में जाने के बाद F3 प्रेस करिएगा। F3 प्रेस करने के बाद आपको क्या बनाना है, तो सीरियल नंबर। तो F3 से मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जो भी नेम आप डिफाइन नेम पर ऐड करते हैं, डिफाइन नेम पे ऐड होने के बाद वो यहाँ पर शो करता है, तो F3 से ये पैनल ओपन होता है। तो सीरियल नंबर सेलेक्ट करके ओके कर दिया, देन ओके कर दिया। अब यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए ये जो लिस्ट है ये आपके पास आ गया। तो क्लिक करके आप इजीली क्या कर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं। सेलेक्ट करिए और जो भी चाहिए बस क्लिक कर दीजिए, वो डायरेक्टली क्या होगा, फिल हो जाएगा। उसी तरह से रीज़न मुझे चाहिए, मैं सेलेक्ट करूंगा, डेटा वैलिडेशन में जाऊंगा, लिस्ट सेलेक्ट करूंगा और रीज़न है तो इस पर क्लिक करके क्या करना है, F3 करूंगा और रीज़न सेलेक्ट करके ओके, देन ओके।
तो अब यहाँ पे क्या होगा, रीजन का लिस्ट आ गया। तो सेलेक्ट करके आप कोई भी रीजन को यहाँ से डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, आपको लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। उसी तरह से स्टेट में मैं लिया, सेलेक्ट किया, यहाँ पर लिस्ट में ले लिया और सोर्स में F3 करूँगा और मैं यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करके ओके देन ओके। अब यहाँ पे सिंपली क्या करना है, कोई भी स्टेट को आप क्लिक करके डायरेक्टली सेलेक्ट कर सकते हैं। आप फॉर्म वगैरह फिल करते हैं तो इस तरह के ऑप्शंस आप देखे होंगे। उसी तरह से डेजिग्नेशन सेलेक्ट किया, डेटा एंट्री के वर्क में ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस प्ले करता है, तो इस चीज़ को अच्छा से समझें और इसको आप अच्छे से प्रैक्टिस करें। ये जो प्रैक्टिस फाइल है ये तो मैं दूंगा ही, साथ ही साथ आप अपने से भी कुछ डेटा लेकर सिंपली बना सकते हैं। तो इस तरह से आपको क्या करना है, एक INTERACTIVE LIST बनाना है, जो कि लिस्ट बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है और आप समझ पा रहे होंगे कि इसका क्या इंपॉर्टेंस है और ये आपके काम को कितना ईजी बनाने वाला है, क्योंकि जब आप टाइप करते हैं तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन फिल करना बहुत ही ईजी होता है। सेलेक्ट करके बस सिंपली क्लिक कर देंगे तो वो आपका डेटा क्या करेगा, फिल कर देगा। तो जहाँ से जहाँ तक आपने अप्लाई किया हो वहाँ पे ये मार्क आएगा। अगर आपको उस चीज़ को हटाना है तो सिंपली सेलेक्ट करिएगा, ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, यस करिएगा और क्लियर ऑल करके ओके कर दीजिएगा, तो आपका देखिए लिस्ट जो है वो हट गया। अब आप क्लिक नहीं कर सकते। और इसका एक और बेनिफिट क्या होता है कि अगर आप यहाँ पर सपोज मान लीजिए कि टाइपिंग करना चाहते हैं तो आप टाइप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है तो वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो ये आपके एरर को भी सॉल्व करने में हेल्प करेगा कि आप गलती से बाय मिस्टेक कोई रॉन्ग डेटा इनपुट नहीं कर सकते हैं। जो एक्चुअल डेटा है वही इनपुट होगा, अदर डेटा भी आप इनपुट नहीं कर सकते हैं। मैं ईस्ट लिखा आ गया, मैं सपोज ईस्ट में स्पेलिंग कुछ मिस्टेक हो गया मेरा और इंटर कर दिया, तो ये आपका वैल्यू को एक्सेप्ट नहीं होने देगा। आपका अगर रॉन्ग डेटा होगा तो वो ऑटोमेटिक एरर वार्निंग दे देगा। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट देगा आपको और आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो मुझसे डिस्कस करें। So thank you very much, happy learning.